हेलो बच्चों, कैसे हैं आप लोग? आशा करती हूँ कि आप सभी अच्छे होंगे। बच्चों, शुरू करते हैं आज का अध्याय, मन करता है। यह एक कविता है। आपका मन क्या करने को करता है, जरा सोचिए। आज का पाठ परिचय है। प्रस्तुत कविता में कवि छोटे बच्चे के माध्यम से बता रहा है कि उसका मन कभी कुछ करने को करता है तो कभी कुछ करने को। तो आइए पढ़ते हैं कविता मन करता है। मन करता है सूरज बनकर आसमान में दौड़ लगाऊं, मन करता है चंदा बनकर सब तारों पर अकड़ दिखाऊं। कवि कहते हैं कि मेरा मन करता है कि सूरज बनकर पूरे आसमान में दौड़ूं और कभी-कभी चांद बनकर तारों को अकड़ दिखाऊं, यानी कि तारों पर रौब जमाऊं। मन करता है बाबा बनकर घर में सब पर धौंस जमाऊं, मन करता है पापा बनकर मैं भी अपनी मूंछ बढ़ाऊं। कवि कहते हैं कि बच्चों का मन क्या करता है कि घर में जो बाबा हैं यानी दादाजी हैं, ऐसा बनकर सब पर धौंस जमाऊं, यानी सबको आदेश देता रहूं। या फिर मेरा मन करता है कि घर में जो पापा हैं वैसा बनकर अपनी मूंछ बढ़ाने लगूं। आगे कवि कहते हैं, मन करता है तितली बनकर दूर दूर तक उड़ता जाऊं, मन करता है कोयल बनकर मीठे मीठे बोल सुनाऊं। कवि कहते हैं कि मुझे मन करता है कि मैं एक ऐसा बच्चा बन जाऊं जो एक तितली की तरह हो। मेरा मन करता है कि मैं एक तितली की तरह दूर दूर तक उड़ जाऊं या फिर कोयल बनकर मीठा मीठा बोलूं। मन करता है चिड़िया बनकर ची ची चू चू शोर मचाऊं, मन करता है चरखी लेकर पीली लाल पतंग उड़ाऊं। कवि कहते हैं कि मेरा मन करता है कि मैं एक छोटी सी चिड़िया बन जाऊं और चू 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 करता रहूं, या फिर चरखी लेकर, चरखी यानी कि जिससे हम पतंग उड़ाते हैं, उस चरखी को लेकर लाल पीली पतंग उड़ाऊं, ऐसा मेरा मन करता है। यानी कि मेरा मन करता है कि मैं फिर से छोटा हो जाऊं और बहुत मस्ती करूं। तो बच्चों, आशा करती हूँ कि आपको यह कविता समझ आ गई होगी। इसका अभ्यास आप स्वयं कीजिएगा।